Hello Dosto, अब जो है हम ऑर्गेनाइजेशनल बिहेवियर में जो है यूनिट नंबर थर्ड देखने जा रहे हैं, that is regarding motivation क्या होता है और डिफरेंट मोटिवेशन की थ्योरीज जो है बहुत सारे साइकोलॉजिस्ट के द्वारा दी गई है, उसको हम डिस्कस करेंगे इन this unit. और आपने यदि पहले के यूनिट्स जो हैं रिवीजन नहीं किया है तो उसका भी आप रिवीजन कर लीजिए, आपको डिस्क्रिप्शन में जो है लिंक मिल जाएगी बाकी के यूनिट्स की। So let us start with motivation. अब मोटिवेशन क्या होता है? आ, अपनी एनर्जी, इंटरनल एनर्जी जो आपको किसी भी चीज को करने के लिए प्रेरित करती है, that is all about motivation. Let us see motivation. The term motivation is derived from the Latin word emovere which means to move. Motivation जो शब्द है वो लैटिन से आया है इमोवर शब्द से, जिसका मतलब होता है मूव होना यानी आगे बढ़ना। It is an act of inspiring someone or oneself to get an desired course of action, to put the right things to get that desired action. कुल मिला के मोटिवेशन एक तरीके का आ, किस तरीके की एक्ट है, किसी को इंस्पायर करना या खुद इंस्पायर होना किसी चीज से, आ, किसी भी एक्शंस को अचीव करने के लिए, या फिर to put the right things to get desired action, या सही चीजों को सही वे में करने के लिए ताकि हम सही गोल पर पहुँच पाए। Motivation can be defined as willingness to expand energy to achieve goal or reward. Motivation को यदि हम बाकी शब्दों में, दूसरे शब्दों में बात करें तो मोटिवेशन क्या है दोस्तों? ये हमारी विलिंगनेस है जिससे हमारी एनर्जी एक्सपांड होती है किसी भी गोल को अचीव करने के लिए हम और ज्यादा क्या कर सकते हैं, that is all about motivation. ठीक है, मोटिवेशन क्या है? ये लैटिन वर्ड से, इमूवर से आया है, जिसका मतलब होता है मूव होना। ओके, और ये एक ऐसी एक्ट है जिससे जो है हम खुद को या दूसरों को इंस्पायर कर सकते हैं किसी पर्टिकुलर गोल को अचीव करने के लिए, है ना, या कुछ ऐसा काम करना जिससे हम गोल को अचीव कर लें। मोटिवेशन का मतलब यही है कि हमारी इंटरनल जील या विलिंगनेस, हमारी इच्छा जो है किसी गोल को अचीव करने के लिए हम जो एक्शंस करते हैं, जो काम करते हैं, उसी को ही हम कह सकते हैं it is a way of motivation. ठीक है, अब what are the features की बात करें या कैरेक्टरिस्टिक्स, तो मोटिवेशन में मेनली जो है दोस्तों तीन चीजें, तीन एलिमेंट्स जो हैं पाए जाते हैं। जैसे कि it is always internal to the person. Motivation जो है आपके अंदर से जब आएगा तभी वो रियल मोटिवेशन है, बाहर का मोटिवेशन जो है लिमिटेड समय तक रहेगा, वो कुछ समय तक आपको एनर्जी देगा, लेकिन आपका मोटिवेशन जो है आपके अंदर ही है किसी चीज को करने के लिए, वो आपको एनर्जी देता है काम को करने के लिए, जिससे आपका बिहेवियर जो है चेंज होता है या आपका बिहेवियर जो है चैनलाइज होता है वो किसी भी गोल को अचीव करने के लिए, ठीक है। फिर it is in totally totality not in parts. जो, अ, मोटिवेशन है वो पूरा एज अ टोटल होता है, अ, वो किसी पार्ट के लिए नहीं होता है। यानी यदि हम इसका एग्जाम्पल देंगे, मतलब किसी न किसी के कारण ही आप काम करते हो, किसी रीजन के कारण ही आप काम करते हो। फॉर एग्जाम्पल, यदि वर्कर कोई काम कर रहा है तो उसको पता है कि उसको उसके बिहाफ पे क्या मिलेगा, yes he will get the salary, और, अ, हम कह सकते हैं कि उसको उससे क्या मिल रहे हैं, मनी मिल रहे हैं। So it is in totality not in parts, यानी हम आधी अधूरी चीजें करना पसंद नहीं करते हैं। यदि हमें पता रहता है कि किसी काम को करने से हमारा दूसरा उद्देश्य जो है वो पूरा होगा, तो जो है हम अब यूपीएससी की एग्जाम्स की यदि हम बात करें तो हम यूपीएससी की तैयारी क्यों करते हैं, because we want to be in that field, या वो जॉब हमें चाहिए, है ना। तो ये पूरी टोटलिटी को कवर करता है, सिर्फ एग्जाम देना उसका मकसद नहीं है, ठीक है। Performance is the result of motivation and ability. अब यहाँ पे मोटिवेशन में वही है कि जो हम परफॉर्मेंस करते हैं, जो एक्शन करते हैं, वो किस चीज का रिजल्ट है, ये बना होता है हमारे अंदर कितनी एनर्जी है उस काम को करने के लिए, और प्लस हमारी एबिलिटी कितनी है, हमारा टैलेंट कितना है, प्लस हमारे अंदर कितनी एनर्जी है, कितनी जील के साथ हम वो काम कर रहे हैं, तो टोटल इक्वल टू हमारी परफॉर्मेंस आती है। तो ये मेनली तीन फीचर्स पाए जाते हैं मोटिवेशन के लिए। ओके, अब आगे देखिए कि मोटिवेशन जो है इतना जरूरी क्यों है, why it is important. Okay, अब यहाँ पे यदि आपसे क्वेश्चन पूछा जाए और फीचर्स ही आ जाए सपोज, और आपसे जो है नाइन मार्क्स का क्वेश्चन आ जाए, तो तीन फीचर्स तीन एलिमेंट्स तो नहीं लिखेंगे, है ना। फिर वहाँ पे आपको इंपॉर्टेंस को एज अ फीचर वे में लिख के आना पड़ेगा, ठीक है। तो जब भी क्वेश्चन आता है उसके अकॉर्डिंग हम डीलिंग करते हैं। हम बहुत सारा ऑलरेडी मटेरियल पढ़ चुके होते हैं किसी भी टॉपिक पे, उसको लिखना कैसा है वो हमारी कला होती है, और एग्जामिनेशन में क्वेश्चन कैसे आता है उस हिसाब से आपकी इंटेलिजेंस का आप यूज करके उसमें वो आंसर आपको लिखना है। सो इंपॉर्टेंस की यदि हम बात करें, जॉब सेटिस्फेक्शन मिलता है मोटिवेशन से। ऑब्वियसली यदि आपको अच्छी सैलरी मिल रही है या आपका जो है रिकॉग्निशन हो रहा है, आपको वहाँ पे रिस्पेक्ट मिल रही है पर्टिकुलर किसी जॉब में, तो ऑब्वियसली जॉब सेटिस्फेक्शन होता है। आ, ये मतलब हम किसी काम को बहुत अच्छे से कर रहे हैं तो वहाँ पे यदि आप अच्छे से कर रहे हो तो आपकी तारीफ होगी, एप्रिसिएशन होगा, उससे आपको एक सेटिस्फेक्शन रहेगा कि हाँ यार यहाँ पे मुझे मजा आता है। तो this is the importance. Need satisfaction, यहाँ पे नीड सेटिस्फेक्शन की यदि हम बात करें तो इंडिविजुअल नीड्स भी सेटिस्फाई होंगी, और यहाँ पे यदि हम बात करें तो ऑर्गेनाइजेशन की नीड्स भी कंप्लीट होंगी। कोई भी इंडिविजुअल अपनी बिलीफ नॉलेज के हिसाब से काम करेगा, मोटिवेशन, यदि वो मोटिवेटेड है तो गोल को अचीव कर पाएगा, अपने आप में चेंज लेकर आ पाएगा। सेम वही चीजें जो हैं ऑर्गेनाइजेशन को भी, अ, उसकी स्किल्स जो हैं यदि अपग्रेड होती हैं तो गोल अचीव होता है, तो वो टोटलिटी किस, किस लिए वो काम कर रहा है, ऑर्गेनाइजेशन के लिए, तो उसका इम्पैक्ट जो है मोटिवेशन से जो है आपका परफॉर्मेंस लेवल जो है इंक्रीज हो जाता है, आपका प्रोडक्टिविटी बढ़ जाती है। सपोज कोई काम है और उस काम को करने में जो है आपको लंबा समय लगने वाला है, सात घंटे आठ घंटे, लेकिन आपको किसी ने उसके बिहाफ पे आ, कुछ मनी अमाउंट दे रहा है उस काम के लिए और डबल अमाउंट बोल रहा है कि यदि आपने हमको ये एक घंटे और कम में, यानी सात घंटे का काम यदि आपने हमें छह घंटे में या पाँच घंटे में करके दे दिया तो हम आपको डबल अमाउंट प्रोवाइड करेंगे। यहाँ मनी जो है एक मोटिवेटिंग फैक्टर बन गया आपके लिए कि आप काम को बहुत अच्छे से कर जाएँगे, है ना। कैसे होगा क्या होगा उसकी चिंता नहीं, लेकिन आपका काम बहुत अच्छा है। तो ये हाई परफॉर्मेंस लेवल मोटिवेशन से होता है। लो एब्सेंटिज्म, मोटिवेटेड है यदि कोई एम्प्लॉय, उसको जो है हमेशा एप्रिसिएशन मिलता है, चाहे फाइनेंशियल मोटिवेशन मिलता हो या नॉन फाइनेंशियल, तो देयर इज अ चांसेस कि यहाँ पे एम्प्लॉय जो है लो एब्सेंटिज्म रहेगा क्योंकि उसको वो एनवायरनमेंट पसंद आ रहा है काम करने वाला। Then acceptance of organisational changes, जो ऑर्गेनाइजेशन के चेंजेस होते रहेंगे उसको भी हम एक्सेप्टेड करेंगे if we are motivated. Then increase in efficiency, आपकी इफिशियंसी, काम करने की इफिशियंसी जो है बढ़ेगी इफ यू आर मोटिवेटेड. वहाँ पे किसका रोल रहता है ऑर्गेनाइजेशन में, जो लीडर्स रहते हैं, टॉप मैनेजमेंट रहते हैं, वो आपको इतना मोटिवेटेड कर देते हैं काम के प्रति कि ऑटोमेटिक आपकी इफिशियंसी जो है बढ़ जाती है यदि आपको अच्छी वर्किंग कंडीशंस मिली हैं तो। ठीक है, so this all are the importance of motivation. यहाँ पे हमने मोटिवेशन देखा, उसके फीचर्स, एलिमेंट्स देखे और इंपॉर्टेंस। ठीक है, अब बढ़ते हैं आगे towards the factors affecting motivation. ऐसे कौन से फैक्टर्स हैं जो मोटिवेशन को इफेक्ट करते हैं, यानी उससे हम मोटिवेट हो सकते हैं और वो फैक्टर्स यदि हमें न मिले तो हम मोटिवेटेड नहीं होंगे। तो लेट अस सी, ये फैक्टर्स दो तरीके के होंगे, फाइनेंशियल इंसेंटिव भी हो सकते हैं जो आपको मोटिवेट करके काम अच्छा करवाएँगे, एंड नॉन फाइनेंशियल इंसेंटिव भी हो सकते हैं। अब फाइनेंशियल इंसेंटिव में इंडिविजुअल फाइनेंशियल इंसेंटिव की यदि हम बात करें तो इंडिविजुअल फाइनेंशियल इंसेंटिव कुछ फाइनेंशियल मोटिवेशन देना, पैसों के रूप में जो है फाइनेंशियली ऑर्गेनाइजेशन मोटिवेट करती है इंडिविजुअल ताकि उसका परफॉर्मेंस जो है अच्छा हो जाए, यानी एक प्रकार से सैलरी को बढ़ा देना। जैसे कि हमने एफ डब्ल्यू टेलर के प्रिंसिपल पढ़े हैं और उन्होंने हमें सुझाया था पीस रे, वेज रेट सिस्टम। उसमें उन्होंने क्या बोला था, जो लोग अच्छा काम करते हैं, जितने घंटे काम करेंगे उनको उस हिसाब से पैसा दिया जाएगा। जो दो घंटे काम करेंगे उनको दो घंटे के हिसाब से, जो चार घंटे उनको चार घंटे पूरे आ, दिन का पैसा जो है नहीं दिया जाएगा, यानी उनकी काम की एबिलिटी के हिसाब से उनको पैसा दिया। तो ये एक मोटिवेशन होगा, यार हम ज्यादा काम करेंगे, हम ज्यादा यूनिट्स का प्रोडक्शन करेंगे तो हमें ज्यादा अमाउंट मिलेगा। तो ये इंडिविजुअल को फाइनेंशियल इंसेंटिव इस तरीके से हम दे सकते हैं। वहीं कलेक्टिव फाइनेंशियल इंसेंटिव, सभी की सैलरी में इंक्रीमेंट कर दिया, this can be collective. Profit, company ने ये डिसाइड किया कि वो प्रॉफिट शेयर करेगी अपने एम्प्लॉयज के साथ, तो ये एक मोटिवेशन हो गया, कलेक्टिव वे में सभी के लिए कर दिया। पेंशन फंड या पेंशन स्कीम में जो है फ्लेक्सिबिलिटी रखना, तो इस तरीके से फाइनेंशियल इंसेंटिव्स हम दे सकते हैं। किसी तरीके का कंपेंसेशन प्रोवाइड करना, है ना, this all are the financial, यानी पैसों के वे में जब आप एम्प्लॉय को मोटिवेट करते हैं तो ये फैक्टर, यदि आप सैलरी उनको समय समय पर बढ़ाएँगे नहीं, जब से आपने जॉब स्टार्ट किया और पाँच सालों तक सेम ही सैलरी है, तो एम्प्लॉय ज्यादा समय टिक नहीं पाएगा या वो मोटिवेटेड वे में काम नहीं कर पाएगा। मजबूरी में तो काम कर रहा है लेकिन मोटिवेशन से नहीं कर पाएगा, तो वो ऑर्गेनाइजेशन के गोल को इम्पैक्ट करेगा, है ना। तो this is the financial incentive. अब नॉन फाइनेंशियल इंसेंटिव्स के या फैक्टर्स यदि देखें, पार्टिसिपेशन, यदि एम्प्लॉय को पार्टिसिपेट किया गया है कंपनी के हर डिसीजन मेकिंग में या इंपॉर्टेंट डिसीजन मेकिंग में, तो वो अपने आप को अहम हिस्सा मानेगा। तो ये फाइनेंशियली तो मदद नहीं कर रहा, लेकिन आपने उसको इंक्लूड किया है, उसे इंपॉर्टेंट पार्ट, इंपॉर्टेंट फील करवाया है, तो ये उसके अंदर एक इंसेंटिव मोटिवेशन होगा कि यस मुझे ऑर्गेनाइजेशन के लिए काम करना है। बिल्ड मोरल, इससे जो है कॉन्फिडेंस गेन होता है एम्प्लॉय का, यदि ओवरऑल उसको सभी चीजें अच्छा एनवायरनमेंट सब कुछ मिल रहा है तो ये इम्पैक्ट करता है। Then stimulating leadership, non financial motivation जो है लीडरशिप, आप यदि किसी को लीडरशिप क्वालिटी देते हैं कि या ये एरिया या ये डिपार्टमेंट आपको देखना है, तो ये एक तरीके का नॉन फाइनेंशियल एक जिम्मेदारी दे रहे हैं आप किसी को, but it it will help that employ और that person to increase the efficiency, okay, जिससे वो प्रॉपरली गोल पे अचीव, गोल को अचीव कर पाएगा। इंटीग्रेटिंग कम्युनिकेशन फ्लो, यदि कम्युनिकेशन फ्लो जो है वो प्रॉपर है तो इससे जो है मोटिवेशन बना रहेगा। एक proper communication between the top level and the lower level of the management, between the management and the employees, तो इससे मोटिवेशन बना रहेगा। प्रमोशन, यदि एम्प्लॉय को प्रमोट कर दिया जा रहा है, उसकी जो पोजीशन है उससे हायर पोजीशन उसको दी जा रही है, तो ऑब्वियसली आपने सैलरी में कोई चेंज नहीं किया, लेकिन यदि आपने उसको प्रमोट कर दिया तो वो मोटिवेटेड रहेगा। Then responsibility दे देना उसको अलग-अलग तरीके के लिए, उसको अकाउंटेबिलिटी दे देना कि ये काम या ये जिम्मेदारी जो है आपको देखनी है, तो इससे जो है वो मोटिवेटेड रहेगा, काम को अच्छे तरीके से करेगा। रिकॉग्निशन ऑफ वर्क, उसके काम की तारीफ करना, अप्रिशिएट करना, यदि उसने अच्छा काम किया है एम्प्लॉय ने तो उसकी तारीफ करना, जिससे उसके अंदर मोटिवेशन आएगा कि यस मुझे आगे और भी काम करना है। जॉब सिक्योरिटी देना, जॉब सिक्योरिटी आप कैसे दे सकते हैं, उसका इंश्योरेंस करवा लेना, है ना, या फ्रिंज बेनिफिट्स दे देना, पैसा ना देकर फ्रिंज बेनिफिट्स। फ्रिंज बेनिफिट्स क्या होते हैं दोस्तों? सैलरी के अलावा सपोज घर रहने के लिए दे दिया, अपार्टमेंट्स दे दिए, तो जॉब सिक्योरिटी दे देना, या ये बता देना कि आज से पाँच साल तक हम आपको जॉब पे रखेंगे और ये ये फैसिलिटीज देंगे। टीम स्पिरिट कि यदि उसमें भावनाएँ कि सबको साथ में लेकर चला जाता है ऑर्गेनाइजेशन में, हमको भी एक इंपॉर्टेंट ग्रुप का हिस्सा माना जाता है, then this are the factors affecting motivation. और ये सभी जो हैं नॉन फाइनेंशियल इंसेंटिव्स हैं, ठीक है। यस, अब हम आगे देखें मास्लोस मोटिवेशन हायरार्की थ्योरी, यानी बहुत सारी मोटिवेशनल थ्योरीज अलग-अलग साइकोलॉजिस्ट के द्वारा दी गई है, जिसमें से पहली थ्योरी जो हम देख रहे हैं that is Maslow's motivation hierarchy theory. इनका पूरा नाम जो है अब्राहम मास्लो है, है ना। अब्राहम मास्लो जी जो हैं ये एक साइकोलॉजिस्ट हैं जिन्होंने मोटिवेशन के लिए जो है थ्योरी दी है। Let us read the importance proposition given by A H Maslow, but human behavior are given. Maslow ji जो है कुछ कंडीशंस रखते हैं मोटिवेशन के लिए कि man is a wanting animal. Man जो है वांटिंग एनिमल है, यानी हमेशा उसको किसी ना किसी चीज की जो है नीड रहेगी ही रहेगी। ओके, इसलिए उन्होंने मैन को जो है, इंसान को जो है क्या कहा है, wanting animal. A satisfied need is no more as motivator. दूसरा एलिमेंट उन्होंने बताया कि यदि आपकी वो नीड सेटिस्फाई हो जाती है तो उसके बाद जो है वो कोई एज अ मोटिवेशन का काम नहीं करेगी। ठीक है, आपको प्यास लगी है, आपने पानी पी लिया, तो अब यदि आपके सामने दस ग्लास भी रखे हैं पानी के तो आप पानी नहीं पिएंगे यदि आप ऑलरेडी आपकी प्यास बुझ चुकी है। तो वो एक सेटिस्फाइड नीड जो है बाद में कोई मोटिवेटर का काम नहीं करती है। तो दोस्तों मास्लो जी ने क्या किया है, हायरार्की मोटिवेशन थ्योरी बोली है। उन्होंने बोला है कि हमारी कुछ बेसिक नीड्स है, जब तक वो, अ, सेटिस्फाई नहीं होंगी, हम उसके लिए, अ, मोटिवेटेड नहीं रहेंगे, तो हमारी दूसरी नीड बनेगी ही नहीं। तो उन्होंने जो है हायरार्की वे में पाँच तरीकों से नीड को डिफाइन किया है। तो मास्लोस हायरार्की नीड्स, उनके अनुसार जो है नीड्स पाँच तरीके की होती है। सबसे पहले जो है साइकोलॉजिकल नीड्स, यानी इसमें आ जाती है हमारी बेसिक नीड्स। यदि ये कंप्लीट नहीं है तो हम दूसरी चीजों के प्रति भागेंगे ही नहीं। बेसिक नीड्स में क्या आ जाएगा, रोटी कपड़ा मकान। ओके, तो आपको फूड, शेल्टर, रहने के लिए जगह चाहिए और जो है क्लोथ्स। अब यदि आपके पास ये तीनों बेसिक चीजें नहीं है तो आपको कार की उम्मीद होगी कि आपसे नहीं होगी। तो उनका यही है कि ये हायरार्की बेस्ड ही है, यदि आपकी साइकोलॉजिकल नीड्स सेटिस्फाई होंगी तो ही आप बाकी नीड्स पे जाएँगे। तो सबसे पहले जो है उन्होंने साइकोलॉजिकल नीड्स को ही बताया है। फिर सेफ्टी नीड्स, जब आपकी बेसिक नीड्स फुलफिल हो जाती हैं फिर आप देखते हैं सेफ्टी की तरफ कि यस अब आपकी जॉब कैसे सिक्योर हो सकती है, तो जॉब सिक्योरिटी की तरफ देखेंगे कि सैलरी अच्छी खासी मिल जाए, इंश्योरेंस हो, जॉब पोजीशन अच्छी हो, तब जो है आप आपकी सेफ्टी एंड सिक्योरिटी भी देखते हैं कि आपको ऐसी जॉब मिले जो परमानेंट चले, लंबे समय तक चले। ठीक है, that is the safety needs. Then comes आ, कह सकते हैं that is social needs. Social needs में अब आपकी, आपको खाने के लिए, रहने के लिए जगह है प्रॉपरली, जॉब सिक्योरिटी है जिसमें आपने पेंशन वगैरह आपका सब कुछ कंप्लीट है। अब आपको जॉब सिक्योरिटी है, रहने के लिए बढ़िया घर है, उसके बाद अब आप सोसाइटी की तरफ भागेंगे। अब हाँ, आपको ये नीड रहेगी कि मेरे कुछ दोस्त हों, फ्रेंडशिप, ओके, सोसाइटी में आपका उठना बैठना हो, वहाँ के एनवायरनमेंट को, फिर आपकी सोसाइटी नीड। यदि आपके पास रोटी कपड़ा मकान नहीं है तो क्या आप दोस्त के लिए सोचेंगे क्या? नहीं। बेसिक नीड्स का तो सबसे पहले उनका यही है कि साइकोलॉजिकल नीड्स जब तक फुलफिल नहीं होंगी तो आप ये वाली नीड्स की तरफ सोचेंगे ही नहीं, ठीक है, उनके लिए आप मोटिवेटेड ही नहीं रहेंगे। फिर जो है एस्टीम नीड्स, यहाँ पे अब आपने दोस्त वगैरह बना लिए, जॉब करते हैं, बेसिक नीड्स कंप्लीट है, यहाँ पे आपकी एस्टीम नीड्स यानी आपकी बात आती है सेल्फ रिस्पेक्ट होना चाहिए। अब ये चीजें आएँगी आपके अंदर, है ना, फिर अप्रिसिएशन मिलना चाहिए, इसी इस तरीके की चीजें जो हैं आपकी एस्टीम नीड्स को फुलफिल करेंगी। देन सेल्फ रियलाइजेशन, इसके लिए आप क्या करेंगे, अच्छे अच्छे काम करेंगे, कुछ ऐसा काम करेंगे जिससे आपको अप्रिसिएशन मिले। और सेल्फ रियलाइजेशन नीड्स यानी आपका सेल्फ डेवलपमेंट, जहाँ पे आपकी ये सभी नीड्स जो हैं कंप्लीट होती है तो वहाँ पे आप एक्चुअल रियलाइजेशन करते हैं कि यस, लाइफ का मकसद क्या है। आप किसी के लिए जो है आ, हम कह सकते हैं स्पिरिचुअल जर्नी हो सकती है, किसी के लिए और कुछ हो सकता है, तो सेल्फ रियलाइजेशन नीड्स जो है फिर डेवलप होती है। तो ये थी मास्लो जी की मोटिवेशन हायरार्की थ्योरी। अब आगे देखें हम, next is Herzberg's two factor theory of motivation. Two factor theory यानी इन्होंने दो फैक्टर बताए हैं, इसलिए जो है उसका नाम two factor theory of motivation भी है। दोस्तों आपको नाम जो है अच्छे से पता होना चाहिए ताकि एग्जामिनेशन में आए तो आप उसको इजीली लिख पाए। Herzberg two factor theory of motivation in 1951, Frederick इनका पूरा नाम है, Herzberg a behavioural scientist proposed two factor theory, और जिसको जो है दूसरा नाम उसका है द मोटिवेटर हाइजीन थ्योरी, क्योंकि इन्होंने ये दो फैक्टर ऑफ मोटिवेशन दिए थे, पहला हाइजीन और ये पहला हाइजीन और दूसरा मोटिवेशन फैक्टर दिए हैं, इसलिए इन्हें टू फैक्टर थ्योरी भी कहा जाता है। According to Herzberg there are some jobs factors that result in satisfaction while there are other jobs that prevent dissatisfaction. उनके हिसाब से दो तरीके की चीजें होती हैं किसी ऑर्गेनाइजेशन में, दो जॉब फैक्टर्स होते हैं, या तो वो आपको जॉब सेटिस्फेक्शन देगा, दूसरा या फिर आपको डिससेटिस्फेक्शन से प्रिवेंट करेगा, डिससेटिस्फेक्शन नहीं देगा, उससे आपको रोकेगा। उन्होंने वो दो थ्योरी पे काम किया है। उनके अनुसार according to Herzberg the opposite of satisfaction is no satisfaction and opposite of dissatisfaction is no satisfaction, no dissatisfaction. यानी सेटिस्फेक्शन का उल्टा डिससेटिस्फेक्शन नहीं बताया उन्होंने, बोला या तो इंसान सेटिस्फाइड होगा या नहीं होगा, या तो डिससेटिस्फाइड होगा या डिससेटिस्फाइड से रोका जाएगा, दैट इज नॉन डिससेटिस्फेक्शन। तो ये हर्ज़बर्ग जी ने बताई है। अब इन्होंने दो फैक्टर पे काम किया है। Herzberg classified job factor into two categories. अब इसमें सबसे पहली आपकी हाइजीन फैक्टर, जिसे हम एनवायरनमेंट फैक्टर भी कहते हैं। ओके, इसका दूसरा नाम जो है एनवायरनमेंट फैक्टर, और सेकंड है मोटिवेशनल फैक्टर, जैसे कि अभी हमने ऊपर भी डिस्कस किया कि उन्होंने दो फैक्टर्स को डिस्कस किया है मोटिवेशन के लिए, hygiene and motivational factor. Hygiene factor को उन्होंने इस तरीके से एक्सप्लेन किया है कि हाइजीन फैक्टर जो है आपको जॉब सेटिस्फेक्शन तो नहीं, जरूरी नहीं है कि जॉब सेटिस्फेक्शन देगा, लेकिन आप डिससेटिस्फाइड नहीं रहेंगे। जैसे कि आपको यदि सैलरी मिल रही है प्रॉपर समय पे तो आप कम से कम डिससेटिस्फाइड तो नहीं रहेंगे। ओके, सेटिस्फाइड रहे ना रहे, लेकिन जॉब सेटिस्फेक्शन हो ना हो, लेकिन आप डिससेटिस्फाइड नहीं रहेंगे। फिर दूसरा यदि हम एग्जांपल देखें, फ्रिंज बेनिफिट्स, आपको एक्स्ट्रा बेनिफिट्स दिए जा रहे हैं कंपनी की तरफ से, तो जॉब सेटिस्फेक्शन है कि नहीं है, आपको वो जॉब करने में मजा आ रहा है कि नहीं आ रहा है, वो बात नहीं है, लेकिन आप उससे डिससेटिस्फाइड तो नहीं होंगे। फ्रिंज बेनिफिट्स यानी सैलरी के अलावा यदि कोई बेनिफिट्स आपको मिल रहे हैं, that are the fringe benefits, यानी जैसे सैलरी के अलावा आपको अपार्टमेंट मिल गया रहने के लिए, ओके, तो that will come under fringe benefits, medical benefit मिल गया, इस तरीके से। अब मोटिवेशनल फैक्टर जो है ये पॉजिटिव इंपैक्ट करता है, यानी ये एक तरीके का क्या करेगा, पॉजिटिव इंपैक्ट यानी पॉजिटिव सेटिस्फेक्शन देगा आपको, है ना। पॉजिटिव सेटिस्फेक्शन कैसे, कि यहाँ पे आपको ग्रोथ जो है दिखेगी कि आपकी ग्रोथ हो रही है, तो इससे आप मोटिवेटेड रहेंगे, आपका रिकॉग्निशन होगा, एप्रिसिएशन होगा, तो इससे जो है आप मोटिवेटेड रहेंगे। तो this comes under the hygiene and the motivational factors, जो किन्होंने दिया है, फ्रेडरिक हर्ट्जबर्ग जी ने बताया है। ठीक है, तो हमने मास्लो जी देख लिया, हर्ट्जबर्ग देख लिया। अब आते हैं हम next theory of motivation. Yes, the theory X and the theory Y of motivation, यानी X and Y theory of motivation जो जॉर्ज जी के द्वारा दी गई है। The theory X and Y are the theories of motivation given by Douglas MC George in 1960। अब यहाँ पे यदि आपको एमसीक्यू क्वेश्चंस आते हैं या कुछ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, तो ऐसा पूछा जा सकता है कि एक्स थ्योरी किसने दी है, वाई थ्योरी किसने दी है, या मास्लो जी ने जो है पांच कौन सी नीड्स के फैक्टर बताए, उसमें से चार ऑप्शन में से एक को गायब कर देंगे, है ना, जो मास्लो का नहीं, इस तरीके से क्वेश्चंस आ सकते हैं। तो अब ये, इस थ्योरी के लिए यदि हम पढ़े तो this theories are based on the premise that management has to assemble all factor of production including human being to get work done. अब ये थ्योरी किस पे काम करती है कि ये एज्यूम करती है कि मैनेजमेंट को जो है हर फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन उसमें ह्यूमन बीइंग को भी इंक्लूड करना है जब उन्हें कुछ भी काम या गोल को अचीव करना है। MC George believe that management can use either the needs to motivate his employees.
ये जॉर्ज जी जो हैं वो इस चीज पे बिलीव करते हैं कि मैनेजमेंट एक और चीज ये कर सकता है कि एम्प्लॉयज की नीड्स क्या है, तो वो उनके, उनकी नीड्स के ऊपर काम करें तो वो एज अ मोटिवेशन वे में काम करेंगे। अगर, अगर किसी एम्प्लॉय को जो है सैलरी चाहिए तो उसको सैलरी इंक्रीज कर दो तो वो आपका काम जरूर करेगा, मोटिवेटेड रहेगा काम करने के लिए। यदि किसी एम्प्लॉय को जो है एप्रिसिएशन चाहिए और वो फिर मोटिवेटेड रहेगा काम करने के लिए, तो उसकी नीड को आइडेंटिफाई करके उसका यूज करके आप काम उससे करवा सकते हैं, है ना। एस ग्रुप अंडर, जैसे कि उन्होंने उस दो ग्रुप बनाए हैं, एक कैटेगरी में थ्योरी एक्स डाले, थ्योरी में कुछ तरीके के एम्प्लॉयज डाले हैं एंड थ्योरी वाई में अलग तरीके का मोटिवेशन थ्योरी डाली है। तो इस एक्स और वाई को अब हम अलग-अलग से देख लेते हैं। तो सबसे पहले थ्योरी एक्स की यदि हम बात करें तो थ्योरी एक्स जो है relies on the authoritarian style of management where the managements are required to give instruction and keep close check on each employee. Theory X जो है ये मानती है कि एम्प्लॉयज को कुछ नहीं आता है और उनके ऊपर जो है अथॉरिटी रखनी पड़ेगी, है ना, उनको कुछ भी नहीं आता है, जो है अथॉरिटी उनके ऊपर रखेंगे कि क्या काम कैसे करना है, उनको इंस्ट्रक्शंस देंगे तो ही काम होगा और उनके ऊपर जो है क्लोजली हमें निगरानी रखनी है। ये होती है theory X. As it is assumed that employees are not motivated, ये माना जाता है इसमें अजम्पशन कि एम्प्लॉयज जो है उनमें मोटिवेशन की कमी है, उनको काम करना पसंद नहीं है, they dislike working. This theory is based on the following assumption. जैसे कि क्या अजम्पशंस फील करते हैं कि एम्प्लॉय लेजी है and dislike work, he is not ambitious and dislike responsibility, उसे रिस्पॉन्सिबिलिटी लेना जो है पसंद नहीं है और वो एम्बिशियस नहीं है, महत्वाकांक्षी नहीं है। The employees is self centred and indifferent towards the organisational interest, और एम्प्लॉय जो है वो सिर्फ खुद के ऊपर ध्यान देता है और ऑर्गेनाइजेशन से उसको ज्यादा मतलब रहता नहीं है। ये इसमें अजम्पशंस लेते हैं और उसको जो है फिर कैसे थ्योरी एक्स में बॉस जो है फिर एम्प्लॉय को अपने हिसाब से ही चलाता है रूल्स एंड रेगुलेशन से। तो this is theory x. जैसे कि management is responsible for assembling all factor of production, money, material, equipment, people. इसमें माना जाता है कि मैनेजमेंट जो है हर फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन का जो है ध्यान रखेगा, उसी को खुद ही इकट्ठा करेगा, खुद ही करेगा, है ना। एम्प्लॉय के ऊपर ये चीजें नहीं दी जाती है। तो ये थ्योरी एक्स जो है इस पे माना जाता है कि वर्कर जो है जिम्मेदार नहीं है, उसको काम पसंद नहीं है, तो उसको जो है कौन कोई ना कोई ऊपर लेवल पे रहे जो उसको संभाले, निगरानी रखे, ठीक है। दैट इज थ्योरी एक्स जो अथॉरिटी स्टाइल पे काम करती है। अगर, अगर आपको याद हो तो हमने लीडरशिप की अथॉरिटी स्टाइल्स, लीडरशिप स्टाइल्स पढ़ी है, उसमें authoritative, participative, free rein styles पढ़ी है, तो उसमें से ऑथोरिटेटिव स्टाइल जो है थ्योरी एक्स में आती है। अब इसमें आगे देखें, the managers are required to control his employees. मैंने यहाँ पे ये माना जाता है कि मैनेजर्स जो हैं अपने एम्प्लॉयज को कंट्रोल करते हैं, उनके एफर्ट्स को मैनेज करते हैं, मोटिवेट करते हैं, modify their behaviour to comply the with the organisation. जो ऑर्गेनाइजेशनल की नीड है उसके हिसाब से उनके बिहेवियर को मॉडिफाई करने की कोशिश करते हैं। यानी कुल मिला के यहाँ पे मैनेजमेंट का ज्यादा रोल रहता है कि वो काम करवाते हैं, एम्प्लॉय खुद ही नहीं करते हैं, उनसे करवाना पड़ता है। ये थ्योरी एक्स है। अब थ्योरी वाई जो है दोस्तों, इसी का ही हम कह सकते हैं, थ्योरी वाई जो है इसी का ही अपोजिट है, जो कि पार्टिसिपेटिव लेवल पे काम करती है। Theory Y relies on the participative styles of management, यानी ये माना जाता है कि एम्प्लॉय जो है एक हिस्सा है ऑर्गेनाइजेशन का और वो खुद ही काम करेगा, participate, where the managers assume that employees are self directed and self motivated. ये माना जाता है कि एम्प्लॉय को पता है उसे क्या करना है, वो खुद ही मोटिवेटेड है to accomplish the organisational objective. ठीक है, तो ये किस पे काम करता है? पार्टिसिपेटिव पे। वो किस पे करता था? ऑथोरिटी पे। Thus here the management attempts to get the maximum output with the least effort on their part. और यहाँ पे जो है मैनेजमेंट का यही अटेम्प्ट रहता है, मैक्सिमम आउटपुट मिले, उनके कम से कम एफर्ट हो, लेकिन एम्प्लॉय से बेस्ट आना चाहिए। ठीक है, क्योंकि यहाँ पे एम्प्लॉय जो है खुद से ही ये समझता है कि ऑर्गेनाइजेशन मेरी है और वो अपने हिसाब से खुद से ही काम करता है। ये थ्योरी वाई है। अब इसके अजम्पशंस क्या रहते हैं थ्योरी वाई के, कि average human being does not inherent dislike work, they are creative, self motivated and likes to work with greater response. ये माना जाता है कि एक आम इंसान जो है आ, हर काम को डिसलाइक नहीं करता है, वो क्रिएटिव रहता है, सेल्फ मोटिवेटेड रहता है और ज्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी लेने चाहता है। एम्प्लॉयज आर सेल्फ डायरेक्टेड, यहाँ पे ये अजम्पशन लिया कि एम्प्लॉयज को पता है उनको क्या करना है। सेल्फ कंट्रोल, खुद ही में एम्प्लॉयज में डिसिप्लिन रहती है। Therefore the threat of punishment is not only the means of getting the result present. और यहाँ पे ये भी चीज रहती है कि ऐसा कोई डर नहीं रहता है कि इनको पनिशमेंट देंगे तो ही काम अच्छा होगा या इनके ऊपर पनिशमेंट वाली चीज रखनी पड़ेगी तो काम अच्छा होगा, ऐसा कुछ भी नहीं रहता है। ठीक है, तो ये है हमारी theory X and Y. X जो है एक तरीके से एम्प्लॉय के ऊपर निगरानी रखनी पड़ती है, लेकिन वाई में जो है पार्टिसिपेटिव एम्प्लॉय रहते हैं, खुद ही काम करते हैं, सेल्फ डायरेक्टेड रहते हैं। अब आते हैं towards the last theory, that is McClelland's needs theory. अब मैक्लीलैंड जो है मास्लो जी से थोड़े से उसका ही एक्सटेंशन जो है, इन्हें बोला जाता है कि इन्होंने उसका ही एक्सटेंशन किया है जो मास्लो जी की थ्योरी है। आइए इसको पढ़ते हैं। McClelland's need theory was proposed by psychologist David McClelland, इनका पूरा नाम है, who believed that the specific needs of the individuals are acquired over a time and gets molded with one's experience of life. उनका मतलब है कि एक समय के बाद जो है हमारी नीड्स जो है मोल्ड हो जाती है, हम एक्वायर कर लेते हैं उस नीड को। जैसे आज के समय में आप अच्छे घर में रह रहे हो तो फूड, क्लोथिंग और शेल्टर की आपको चिंता ही नहीं रहेगी, आपको पता है वो तो मेरे पास है सेल्फ सफिशिएंसी में। The McClelland's need theory is sometimes referred to as three need theory or learned theory, uh, learned needs theory. McClelland की थ्योरी को जो है थ्री नीड्स थ्योरी कहा गया है या लर्न्ड नीड्स थ्योरी कहा गया है, क्योंकि उन्होंने तीन तरीके की नीड्स बताई हैं। जैसे कि सबसे पहले नीड ऑफ पावर, आपके पास पावर की नीड रहती है कि आपको जिम्मेदारी मिले और आप लोगों को चलाएं। यदि आपको किसी पर्टिकुलर ग्रुप का लीडर बना दिया तो आप बहुत अच्छे से करने की कोशिश करेंगे, क्योंकि हर इंसान के अंदर पावर की भूख रहती है। देन नीड फॉर एफिलिएशन हो सकती है कि आपका जो है एप्रिसिएशन होता रहे समय समय पर if you are in the organisation. और थर्ड जो है नीड फॉर अचीवमेंट, हमेशा हमें कुछ ना कुछ अचीव करने की नीड रहती है कि ये सपोज कोई एग्जाम आपने क्रैक कर लिया किसी जॉब पोजीशन पे, फिर और आगे बढ़ना है और आगे क्या कर सकते हैं। ये आम इंसान में माना जाता है, जो मैक्लीलैंड बिलीव करते हैं कि ये न्यू नीड थ्योरी जो है इस तरीके से काम करती है। ठीक है, so this is the McClelland's need theory, जिसे थ्री नीड थ्योरी या लर्न नीड थ्योरी भी कहा जाता है, and who believe that specific needs individuals are acquired over a period of time में जो है हम अपनी नीड को एक्वायर कर लेते हैं। पावर मिलेगा तो एप्रिसिएशन की तरफ भागेंगे, एप्रिसिएशन मिलेगा तो अचीवमेंट की तरफ भागेंगे, और ये वाइस वर्सा भी हो सकता है। तो यहाँ पे हमने डिफरेंट थ्योरीज ऑफ मोटिवेशन देखी, और यहीं पे जो है हमारा दोस्तों यूनिट भी फिनिश होता है, जिसमें हमने मोटिवेशन, उसका importance and various theories of motivation जो अलग-अलग साइकोलॉजिस्ट के द्वारा दी गई है। तो आप इसका रिवीजन करिए। एंड विद दिस यहाँ पे हम सेशन को एंड करते हैं। Kindly like, share and subscribe the channel to motivate us. जैसे कि मोटिवेशन वाला जो है ये यूनिट है, तो हमें भी मोटिवेशन मिलना चाहिए आपके लाइक से, आपके सपोर्ट से जो है हमें भी अच्छा लगता है, हमें भी मोटिवेशन मिलता है। सो सपोर्ट कीजिए। With this thank you for the session. और यदि आपको कोई डाउट्स है तो प्लीज आप उसको जो है कमेंट सेक्शन में मेंशन कीजिए, तो आपकी डाउट्स जो है वो सॉल्व हो जाएंगी। With this let's end up the session.